हेलो गाइस, स्वागत है आपका इस मेरे चैनल के अंदर। और इस इस चैनल में हम बात करते हैं हर गाड़ी के डिटेल्ड कंपैरिजन्स के बारे में। और आज जिस गाड़ी की हम बात करने वाले हैं वो है nissan kicks। सो ये गाड़ी के बारे में हम बात करेंगे और ये गाड़ी आती है चार वेरिएंट्स के अंदर, जो कि आप अपनी स्क्रीन पर देख सकते हैं, X L, X V, X V premium और एक्स वी प्रीमियम ऑप्शनल। दो दो पेट्रोल और एक इंजन ऑप्शन, एक डीजल इंजन ऑप्शन के साथ ये गाड़ी आती है। एक एक turbo petrol है, एक नॉर्मल पेट्रोल और एक डीजल इंजन के साथ ये गाड़ी आती है। पीछे से देखने में ऐसी कुछ ये गाड़ी लगती है। ये top model में क्या मैं आपको आपको, आपको दिखा रहा हूँ, ये top model की पिक्चर्स हैं। ये आगे से ऐसी लगती है, काफ़ी एक अच्छी एसयूवी फील आती है इस गाड़ी में देखने में भी। और ये top model का पेट्रोल मैनुअल जो है उसका इंटीरियर है, काफ़ी लग्जरी इंटीरियर लगता है। और ये बेस मॉडल का एक मैंने इंटीरियर देखा है, ये ऐसा है इंटीरियर बेस मॉडल का। बेस मॉडल के हिसाब से ये ठीक है, ज़्यादा अच्छा तो नहीं है पर ठीक है। और अब अब बात करेंगे, ये गाड़ी जो है 11 कलर ऑप्शन के साथ आपको मिलती है। सारे कलर ऑप्शंस आपकी स्क्रीन के ऊपर हैं, सिंगल टोन, ड्यूअल टोन, सारे कलर ऑप्शंस के साथ जो भी कलर ऑप्शंस हैं सारे आपके स्क्रीन के ऊपर आ रहे हैं, आप देख लीजिए अच्छे से। और इसके बाद हम बात करेंगे इस गाड़ी के कुछ स्पेशल फीचर्स के बारे में, जो कि पहला तो है आइडल स्टार्ट स्टॉप सिस्टम। इसका मतलब होता है ये गाड़ी एक हाइब्रिड कार है, जो कि काफ़ी अच्छी बात है। और दूसरा जो एक स्पेशल फीचर है वो कि है ऑटोमेटिक हेडलैम्प्स, और जो कि आते हैं कॉर्निंग फॉग लैम्प्स के साथ। एंड इसका जो टर्निंग रेडियस है वो बेस्ट इन क्लास है, जैसे कि आप देख सकते हैं 5.2 मीटर्स का है वो, और काफ़ी एक अच्छी और हैवी बॉडी स्ट्रक्चर है इस कार का। एंड then अगर हम चलते हैं तो ये गाड़ी हिल असिस्ट कंट्रोल के साथ भी आती है, जो कि टर्बो वेरिएंट में आपको मिलता है। ये कुछ पिक्चर्स हैं इसके 360 डिग्री कैमरास की, जो आप अपनी स्क्रीन पर देख सकते हैं। काफ़ी अच्छा कैमरा है, काफ़ी अच्छा, ये बिगनर्स के लिए काफ़ी सही रहेगा जज करने में, काफ़ी अच्छा फीचर ये ऐड ऑन है इस कार के साथ। और ये कार जो है एक कनेक्टेड कार भी है, जिस इस कार के साथ 50 प्लस कनेक्टेड फीचर्स आते हैं, जो कि आपको M G Hector, Hyundai Venue के साथ भी देखने को मिलते हैं, और अब नई क्रेटा के साथ भी आपको ये देखने को मिलते हैं। और इसकी जो चाबी है ये एक, एक चाबी नहीं है, ये एक तरीके का एक रिमोट है, जो कैप्चर के साथ भी हमने देखने को मिलता था। और इसके साथ अब आप गाड़ी रिमोट से ही स्टार्ट कर सकते हैं। ऐसी कुछ दिखने में लगती है, काफ़ी बल्कि लुक है कार का, काफ़ी सही है। और इसका काफ़ी सेफ्टी फीचर के साथ ये कार पैक्ड और लोडेड आती है बेस वेरिएंट के अंदर भी। आगे जाकर हम वेरिएंट्स के बारे में भी बात करेंगे डिटेल में। और ये इसका टर्बो इंजन की स्पेसिफिकेशंस हैं जो आपकी स्क्रीन पर आ रही हैं। डेढ़ सौ पी एस की पावर जनरेट करता है, डेढ़ सौ प्लस, और टू फिफ्टी न्यूटन मीटर्स का टॉर्क ये जनरेट करता है। काफ़ी अच्छा और पावरफुल इंजन है ये। और अब ये गाड़ी सेवन स्पीड सी वी टी, उसके साथ एक मैनुअल मोड में भी आती है। और अब हम विस्तार से बात करेंगे इसके वेरिएंट्स के बारे में। ये जो इसका है ये बेस वेरिएंट के फीचर्स आपके स्क्रीन पर आ रहे हैं। इसके अंदर पेट्रोल मैनुअल और पेट्रोल इंजन आएगा मैनुअल गियर बॉक्स के साथ, जिसमें आपको दो air bags, A B S, E B D, brake assist, rear defogger, rear parking sensors, L E D D R Ls, steering functions सब कुछ मिलने वाला है आपको। लोडेड आती है ये गाड़ी बेस वेरिएंट से ही। उसके बाद ये सेकंड वेरिएंट के फीचर्स आपके स्क्रीन पर अब आ रहे हैं। ये वेरिएंट जो है आपको मिलने वाला है इंजन पेट्रोल गियर बॉक्स के साथ मैनुअल। इसमें आपको टर्बो वेरिएंट भी मिल जाएगा सीवीटी और मैनुअल गियर बॉक्स के साथ दोनों। काफ़ी सारे फीचर्स आते हैं। टर्बो वेरिएंट के जो लिमिटेड फीचर्स हैं वो आपको मिलेंगे, एक ई व्हीकल स्टेबिलिटी कंट्रोल और ईएससी और ट्रैक्शन कंट्रोल, ये सिर्फ टर्बो वेरिएंट में ही आता है। बाकी सारे फीचर्स आप अपनी स्क्रीन पर देख सकते हैं जो भी आ रहे हैं। इसके बाद हम बात करेंगे इसका जो थर्ड वेरिएंट आता है एक्सवी प्रीमियम, ये आता है टर्बो वेरिएंट में ही सिर्फ। इसके साथ आपको टर्बो वेरिएंट में ही मैनुअल और ऑटोमेटिक गियर बॉक्स मिलेगा। इसमें आता है LED projector headlamps, keyless entry, remote start, cruise control, काफ़ी सारे प्रीमियम फीचर्स इस मॉडल में आपको मिल जाते हैं। सारे फीचर्स आपके स्क्रीन पर आ रहे हैं, आप अच्छे से देख सकते हैं। और इसके बाद हम जो ऑप्शनल सबसे top model है उसके बारे में बात करेंगे, वो आता है टर्बो में ही पेट्रोल मैनुअल गियर बॉक्स के साथ। इसमें ऑटोमेटिक नहीं आता। उसमें आते हैं आपको चार air bag, three sixty degree cameras, automatic headlamps, automatic wipers, front fog lamps, cornering function के साथ। सारे जो टॉप नॉच फीचर्स हैं वो इस गाड़ी में आपको मिलेंगे। और यही थी सारे चारों वेरिएंट्स के बात हमने करी आज। और ये गाड़ी कुछ ऐसी दिखती है। और आपको वीडियो अगर पसंद आई हो तो अब इस वीडियो को लाइक करिए, कमेंट करिए, सब्सक्राइब करिए मेरे चैनल को। मैं आपको मिलूंगा एक नई वीडियो के साथ बहुत ही जल्द। Bye bye.